हेलो गाइस, मैं कुसुम, मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ Dracaena की कुछ वैरायटीज़। देखिए, ये Dracaena सॉन्ग ऑफ इंडिया है। इसकी जो पत्तियाँ होती हैं बड़ी वेरीगेटेड होती हैं। इसमें दो तीन कलर होते हैं इसकी पत्तियों में, ग्रीन, येलो, क्रीमिश, और बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट लगता है। इसको कटिंग से बड़े ईज़िली तरीके से हम ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए, मेरे इसमें से मैंने कईयों को कटिंग भी दे दी है करके, और उसके बावजूद भी ये मेरा प्लांट काफ़ी हैवी और हेल्दी है। और इंडोर आउटडोर आप इसको जहाँ मर्जी लग सकते हैं। पानी में भी बड़ी ईज़िली तरीके से ये ग्रो हो जाता है। पानी इसकी कटिंग करके पानी की बॉटल में डालिए और बड़ी जल्दी रूट्स निकल जाते हैं उसमें से। इसकी मिट्टी की बात करें तो वेल ड्रेन मिट्टी रखिएगा। मिट्टी बिल्कुल पोरस होनी चाहिए, ज़्यादा इसमें कीचड़ ना करिए। और जब इसकी ऊपर वाली परत सूख जाए तभी इसमें पानी दीजिए। और पानी अगर अधिक थोड़ा ज़्यादा भी डल जाएगा तो कोई डरने की बात नहीं है, ये एब्जॉर्ब कर लेता है। मॉइस्चराइज़र पसंद है इसको, पानी ज़्यादा पसंद ही है वैसे इसको। मतलब इतना ज़्यादा आपको परेशान करने वाला ये प्लांट नहीं है। ईजी टू ग्रो है ये, कटिंग से बड़ी आसानी से लग जाता है। इसकी कटिंग अगर आपने कभी करनी है तो बरसातों में करके लगाइएगा, जल्दी लगेगी। ये मेरी दूसरी Dracaena की वैरायटी है। आप देखो, इसके पत्ते थोड़े से पतले होते हैं और लंबे भी होते हैं, सॉन्ग ऑफ इंडिया की तरीके से। और ये भी कटिंग से बड़ी ईजिली तरीके से लग जाता है। ये देखिए, इसके पत्ते थोड़े चौड़े होते हैं और कलरफुल होते हैं, तीन एक कलर आते हैं उसमें। ये ओनली ग्रीन कलर का होता है, डार्क ग्रीन कलर का, बड़ा प्यारा है। और ये कटिंग से ये भी बड़े इजी तरीके से लग जाता है। ये देखिए, मैंने भी ये इसको कईयों को कटिंग भी दे दी है इसमें से करके, और काफ़ी हेल्दी मेरा प्लांट है ये। और इसकी मैंने एक कटिंग लगाई थी और वो भी बड़ी आसानी से लग रही है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, अभी इसमें से छोटे-छोटे पत्ते आ रहे हैं और बहुत ही आसानी से ये लग जाता है ये प्लांट। ज़्यादा मेहनत नहीं माँगता, आप बड़ी आसानी से इसको ग्रो कर सकते हैं। ये Dracaena की दूसरी वैरायटी, ये तीसरी वैरायटी है Dracaena की। देख सकते हैं इसके लीव्स कितने खूबसूरत हैं। और ये मैं बहुत छोटा सा लेके आई थी नर्सरी से, और आप देख सकते हैं इसके थोड़े से पत्ते चौड़े-चौड़े होते हैं सॉन्ग ऑफ इंडिया की तरह, पर इसमें सिर्फ एक ही कलर आता है, वो भी है ग्रीन कलर। ये ये देखिए, ये छोटा सा मैं लेके आई थी और इसमें से देखिए साइड में ऊपर से मैंने कटिंग करके इसको एक जगह और लगा रखा है। और ये देखिए, इसमें से मैं दिखाती हूँ आपको, ये यहाँ से मैंने कटिंग किया था और इसको दोबारा लगाया है। ये देखिए आराम से ये लग गया। इसकी मिट्टी की वही है, ज़्यादा खाद पानी नहीं माँगता। साल में दो बारी भी अगर आप इसके अंदर गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट वगैरह दे दोगे तो बहुत ईज़िली ये ग्रो हो जाता है। एक ये है मेरे पास Dracaena की वैरायटी, ये देखिए, ये मैंने छोटी सी बॉटल में ग्रो किया हुआ है और एक ही प्लांट में से इसके अंदर दो तीन नीचे से ब्रांचेस निकली हुई हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखो, ये छोटे छोटे इसमें से ब्रांचेस निकली हुई हैं। आप इसमें से एक से ये इतने ज़्यादा प्लांट बन जाते हैं, बहुत जल्दी ये मल्टीप्लाई होता है। और आप किसी को भी दे सकते हो, अलग आप किसी भी पॉट में इसको लगा सकते हो। और ये देखिए मेरा कितना अच्छा ये प्लांट चल रहा है। और ये भी एक Dracaena की वैरायटी है, इसके पत्ते जो होते हैं थोड़े से बरगंडी कलर के होते हैं। और कितने खूबसूरत पत्ते हैं इसके, जो अपनी ओर आकर्षित करते हैं। एक ये है मेरे पास Dracaena, इसको कहते हैं Dracaena ड्रैगन। इसमें दो वैरायटियाँ आती हैं, मेरे पास थोड़ी सी ये वेरीगेटेड है। इसमें हल्के से जो इसकी किनारियाँ होती हैं वो पिंकिश कलर की होती हैं। ये देखिए, ये भी मैंने बड़े इजी तरीके से ग्रो कर रखा है। एक छोटी सी ये मैं लेके आई थी नर्सरी से और प्लांट, और इसके अंदर से मेरे दो प्लांट साइड में से निकले हुए हैं। काफ़ी बूशी सा प्लांट बना हुआ है, बहुत बेहद खूबसूरत। एक मेरे पास ये है Dracaena महात्मा, बरगंडी कलर का इसके अंदर कलर होते हैं और इसके लीव्स काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं। देखिए इसमें जो साइडों में से लीव्स के कलर हैं कितने खूबसूरत निकल रहे हैं। पिंक भी आ रहा है इसमें और साइड में और बीच में से बरगंडी सा कलर है। इसके लीव्स बहुत खूबसूरत होते हैं और ये आप छोटी सी बॉटल में भी इसको लगा सकते हो। ये एक से दो, दो से तीन बड़ी जल्दी ये फैलता है और बड़ा बूशी सा प्लांट बन जाएगा। ये मैंने छोटी सी प्लास्टिक की बॉटल में लगा रखा है। ये देखिए इसके साइड में से छोटे-छोटे बेबीज़ निकलने शुरू हो गए हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। अभी उसमें से छोटे-छोटे पत्ते निकल रहे हैं और पहले ये ग्रीन कलर के निकलते हैं, उसके बाद ये अपना कलर चेंज कर लेता है। जो जो ये बड़ा होता है इसका कलर चेंज हो जाता है। ये Dracaena की एक वैरायटी और है मेरे पास, देख सकते हैं आप। ये मेरे पास थोड़ी सी कलेक्शन है Dracaena लीज। एक ये है मेरे पास Dracaena की वैरायटी, ये मेरे पास काफ़ी बड़ा मेरा प्लांट है। इसके भी पत्ते जो है वो ग्रीन कलर के होते हैं, काफ़ी बड़े-बड़े चौड़े-चौड़े पत्ते होते हैं। इसकी कटिंग बहुत इजी तरीके से लग जाती है। ये भी मैं कटिंग लेके आई थी काफ़ी टाइम पहले और मैंने कटिंग से ही इसको ग्रो किया है। आप देखिए इसमें से, ये देखिए मैंने कटिंग ही लगाई थी और इसमें से छोटे-छोटे नीचे से प्लांट्स निकल रहे हैं। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, ये देखिए छोटे-छोटे से इसमें से प्लांट निकल रहे हैं। आप इसको कटिंग से बड़े आसानी से ग्रो कर सकते हो।
और इंडोर आउटडोर आप दोनों तरीके से इसको लगा सकते हो। इनके पत्तों पे अगर आप थोड़ा हल्का हल्का पानी स्प्रे कर दो तो ये इनके पत्तों की चमक और बरकरार रहती है और बहुत खूबसूरत ये लगते हैं। आपके गार्डन में हरियाली बनाए रखते हैं, आपके गार्डन में कलर को रखते हैं ये, इसमें कलर बहुत सारे आते हैं। और ये मेरे Dracaena की कुछ वैरायटीज़ है। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिए, मुझे मोटिवेट कीजिए ताकि मैं आपके लिए नई नई video ला सकूं। ये मेरे Dracaena की कुछ वैरायटीज़ है मेरे पास, बेहद खूबसूरत कलर को क्रिएट करती है। मिलते हैं नेक्स्ट video में, बाय।